दोस्तों, आज हम Fanuc control CNC turning machine के ऊपर ज्योमेट्री ऑफसेट पेज में एक्स और जेड का ऑफसेट कैसे लिया जाता है और वेयर ऑफसेट कैसे दिया जाता है, मैं वो आपको डिटेल्स फानुक कंट्रोल के प्रैक्टिकली बता रहा हूँ। हाँ, तो ये फानुक सीरीज़ अठारह टी है और एक्स माने डायमीटर और जेड माने दो एक्सेस है उसको, एक्स डायमीटर और ये डायमीटर और जेड। तो इसके ऊपर हमको आज ऑफसेट लेके मैं practically geometry offset wear offset बताने वाला हूँ। तो चलो ये जॉब आपको जॉब दिखाता हूँ। अस्सी उसका डायमीटर है, राउंड जॉब है ये, हम्म, अस्सी डायमीटर है। और उसके बाद ये राउंड जॉब है, ये देखिए पूरा पूरा सर्कल राउंड जॉब है, वो अस्सी डायमीटर है उसका। और ये टूल है इधर जो T N M G tool holder हमने लिया है, तो T N M G tool holder है, तो T N M G tool holder ये इंसर्ट है टी एन एम जी का। तो इसके ये जॉब के ऊपर ये टूल द्वारा ज्योमेट्री ऑफसेट कैसे लिया जाता है और वेयर ऑफसेट में ऑफसेट कैसे दिया जाता है, मैं वो अभी दिखा रहा हूँ आपको प्रैक्टिकली। तो पहले हम जॉग मोड में गए हैं, जॉग मोड हम पहले एम डी आई मोड में जाएंगे, फिर उसके बाद एम डी आई मोड से एम डी आई मोड इधर स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है मगर इधर कुछ नहीं आ रहा है, तो वापस प्रोग्राम दबाएंगे, पी आर ओ जी ये बटन दबाएंगे तो इसकी स्क्रीन के ऊपर कुछ नहीं। फिर उसके नीचे सॉफ्ट की में एम डी आई लिखा है, वो बटन दबाने से एम डी आई का पेज आएगा टोटल। तो ये एम डी आई पेज निकालते वक्त ये ध्यान रखना है। तो इसमें अभी हम एम जीरो थ्री डायरेक्शन दे रहे हैं क्लॉकवाइज, एम जीरो थ्री और एस दो सौ बीस हम डालने वाले, दो सौ बीस, एन डी ब्लॉक और इंसर्ट बटन दबाने वाले, एन डी ब्लॉक। और ये ऊपर जाएगा, जो टाइपिंग किया है ऊपर इंसर्ट करने से ऊपर जाएगा, ये ये इंसर्ट बटन दबाने से वो ऊपर जाएगा टोटल। हाँ, फिर उसके बाद मैं अभी नीचे ये ऊपर गया है सब जो हमने टाइप किया। फिर साइकिल स्टार्ट बटन दबाऊंगा मैं, साइकिल स्टार्ट बटन प्रेस करूंगा तो ये जॉब घूमना चालू हो जाएगा। इधर देखिए वो जॉब घूमना चालू हो गया टोटल। हाँ, फिर उसके बाद हम जॉग मोड सिलेक्ट किए तो जेड एक्सेस को हम दबा रहे, तो ये जेड एक्सेस माइनस दबा रहे तो तेज़ी से घूमने वाले जॉब के नज़दीक जा रहा है, मतलब ऑफसेट लेने के लिए नज़दीक ले रहे हैं हम। एक्स जेड लिए हमने, अभी वापस जेड बहुत आगे गया है, उसको थोड़ा पीछे लाएंगे जॉग में से, ये जॉग मोड और फिर थोड़ा पीछे लिए, फिर एक्स माइनस में दबा रहा हूँ तो नीचे जाएगा टू एक्स एक्सेस को, जॉब के नज़दीक गए हम। अभी हैंडल मोड, हम हैंडल मोड से जॉब को फेस को टच, पहले हम जेड ऑफसेट लेने वाले, तो हलू जॉब के फेस को हैंडल मोड या अभी हैंडल मोड हम सिलेक्ट किए कर रहे हैं, तो ये हैंडल मोड लिए। हम्म, फिर हैंडल का ये हैंडल है, ये फीड है, फीड हम सौ पे ले रहे हैं, सौ माइक्रोन में एक राउंड को। हाँ, जेड एक्सेस अभी ले रहे हैं हम, हम्म, जेड एक्सेस सिलेक्ट किया हैंडल का, और ये हैंडल घुमा रहे हैं माइनस में, निगेटिव। हाँ, मतलब हैंडल हम राइट से लेफ्ट घुमा रहे हैं तो ये माइनस में, ये देखो अंदर टूल रिवोल्यूशन पार्ट के जाके फेस को टच हो जाएगा। अभी देखिए घुमाने के बाद देखिए अभी टोटल पता चलेगा आपको कि टच होने के बाद रुकने का हमको। ये हैंडल है, अभी मैं ये टच कर रहा हूँ, फिर फीड कम कर रहा हूँ, नज़दीक जाने के बाद फीड कम करने का, और हलूज मैं टच कर रहा हूँ। ये टच किया, देखिए टच करने के बाद ऑफसेट, ऑफसेट सेटिंग में बटन दबाऊंगा तो ये ऑफसेट पेज ओपन हुआ है, उसमें डब्ल्यू माने वो वेयर ऑफसेट है, ध्यान रखिए वेयर ऑफसेट पेज है। एक्स डायमीटर इसमें Z length R radius insert का, और टी माने टूल टाइप। हमको ये चाहिए ज्योमेट्री ऑफसेट, तो ऑफसेट बटन की दबाएंगे तो ज्योमेट्री बाजू में J U O M geometry, wear और ज्योमेट्री दो पेज आए हैं, मगर ज्योमेट्री ओपन नहीं हुआ है। हमको ज्योमेट्री चाहिए सेटिंग ऑफसेट लेने के लिए, तो ज्योमेट्री ओपन हुआ है, तो उसमें ये जी माने ज्योमेट्री। अभी जेड हमको ऑफसेट ले रहा है क्योंकि टूल हमने टच किया है, तो जेड वन पॉइंट जीरो मतलब एक एम एम प्लस है फेस निकालने का, एक्स्ट्रा मटेरियल है एक एम एम, इसलिए हम प्लस में दे रहे हैं और मेजर बटन दबाएंगे तो इधर जेड में ऑफसेट वैल्यू आएगा आपका। ऑफसेट वैल्यू माने मशीन जीरो से वर्क जीरो का ऑफसेट रहता है। ये फेस तक का जेड वन डालने से और मेजर बटन दबाने से देखिए M E A S U measure button दबाने से ये ऑफसेट वैल्यू आया, हाँ जेड एक्सिस, ये जेड ऑफसेट सेट हो गया है यहाँ। ये जॉब के फेस को मतलब एक एम एम अंदर जेड जीरो हो गया, मतलब एक एम एम प्लस है, ऐसा टूल को मालूम हो गया जेड ऑफसेट ऐसा लेने से। हम्म, ये ज्योमेट्री में लिया हमने। अभी हमको एक्स ऑफसेट लेना है, तो वापस मैं हैंडल मोड उल्टा घुमाऊंगा। अभी लेफ्ट से हैंडल फीड बढ़ाया और मैं उल्टा घुमाऊंगा। अभी प्लस में लेना है तो जेड प्लस लिया हमने। अभी X handle mode X axis select करना है हैंडल मोड में, क्योंकि हमको एक्स ऑफसेट लेना है। तो मैंने अभी प्लस साइड में एक्स एक्सिस घुमाना चालू किया है, तो टूल ऊपर आ रहा है, हाँ, ऊपर आके फिर जेड में माइनस जेड सिलेक्ट किया है हैंडल में, फिर माइनस में दबाऊंगा, हैंडल घुमाऊंगा टोटल। तो घुमाने के बाद अंदर जाने के बाद अभी मुझे जॉब के डायमीटर उसका अस्सी डायमीटर है, तो वो डायमीटर के ऊपर टच करना है। तो मैं एक्स अभी सिलेक्ट करूँगा और जॉब के डायमीटर के ऊपर टच करूँगा टोटल। तो अभी एक्स एक्सिस मैं सिलेक्ट किया है हैंडल में, अभी मैं हैंडल घुमा रहा हूँ, देखिए माइनस साइड में, तो टच होगा। टच होने के बाद उधर दिखता है कि टच होने का बर निकल, ये देखिए बर निकल गया, टोटल टच हुआ। वो डायमीटर है अस्सी, राउंड जॉब के ऊपर टच किया है। अभी अस्सी हुआ है तो मैं एक्स एक्सिस के ऊपर ज्योमेट्री ऑफसेट ओपन किया है, एक्स एक्सिस पे कर्सर लिया है, ऑफसेट नंबर एक है हमारा, हाँ वो डायमीटर है उसका अस्सी, हाँ टूल टच किया है, वो डायमीटर राउंड जॉब है, अस्सी डायमीटर है, तो वो डायमीटर वैल्यू इधर टाइप करूँगा एक्स अस्सी पॉइंट जीरो, एक्स टाइप किया अस्सी पॉइंट जीरो, अस्सी पॉइंट जीरो और मेजर डबल बटन दबाऊंगा तो आपका टूल ने मतलब ये अस्सी ऑफसेट मेजर करने से टूल को मालूम होता है अस्सी मुझे डायमीटर यहाँ है, ऐसा पोजीशन मतलब एक जीरो फिक्स सेंटर पे होता है और डायमीटर अस्सी वो पोजीशन पे मालूम होता है। तो इसी तरह से हमने एक्स ऑफसेट और जेड ऑफसेट ज्योमेट्री ऑफसेट में टूल का लिया है। अभी हम वेयर ये आर में जो ज्योमेट्री ऑफसेट के आर में जो इंसर्ट रेडियस है वो इंसर्ट का रेडियस वैल्यू आर में दिया जाता है, तो ये आर में हम रेडियस वैल्यू दे रहे हैं टोटल। रेडियस वैल्यू zero point eight M M है, तो जीरो पॉइंट हम टाइप कर रहे हैं जीरो पॉइंट एट इंसर्ट का रेडियस वैल्यू उधर देना चाहिए टोटल। तो हम अभी जीरो पॉइंट एट टाइप किया और उसमें इनपुट बटन दबाने का, मतलब वो वैल्यू जितना टाइप किया वो देखिए पॉइंट एट उधर आ गया। और जो टी माने टूल टाइप ऑपरेशन, मतलब जो टूल नंबर एक है ऑफसेट भी नंबर एक है और आ, उसका टूल टाइप ऑपरेशन कौन सा फेसिंग और टर्निंग करना है, इसलिए टूल टाइप टी थ्री देना है, मतलब थ्री नंबर देना है, तो ऑलरेडी है उधर, इसलिए चेंज नहीं, चेंज करना है तो प्लस इनपुट बटन। अभी हम जॉग में से टूल को बाहर निकाल लिया और रेफरेंस को भेज रहे हैं। हम एक्स एक्सेस को रेफरेंस कर रहे हैं, फिर एक्स एक्सेस को और जेड एक्सेस को रेफरेंस कर रहे हैं। फिर अभी वेयर ऑफसेट कैसे लेना है वो मैं आपको बताता हूँ टोटल। अभी वेयर ऑफसेट के लिए हमको वापस ये बैक साइड का where W E R wear page आया है। अभी जो ऑफसेट लिया है एक्स और जेड उसमें हमको प्लस करना है। एक्स में प्लस करना है तो प्लस का सिंबल नहीं डालना है, डायरेक्ट जीरो पॉइंट वो ऑटोमेटिक प्लस पकड़ता है। Zero point zero point double double आया तो ये करने zero point two five two five plus input button दबा। कभी भी ऑफसेट देते वक्त वेयर ऑफसेट में ऑफसेट देते वक्त प्लस इनपुट बटन दबाना पड़ता है। तो हम जीरो पॉइंट टू फाइव डाले, ऑफसेट नंबर एक एक्स में दे रहे ऑफसेट, प्लस इनपुट बटन दबाऊंगा। देखिए वो ऑफसेट उधर आ गई टोटल वेयर ऑफसेट में। ये वेयर ऑफसेट पेज है, ध्यान रखिए। अभी जेड को ऑफसेट लेना है क्योंकि हमको छोड़ते वक्त कभी भी प्लस ऑफसेट देके छोड़ना है, क्योंकि जॉब रिजेक्ट नहीं होना चाहिए बोल के। हम्म? इधर पॉइंट टू दिया हूँ, प्लस इनपुट बटन दबाऊंगा। तो इसी तरह से दोस्तों वेयर ऑफसेट कैसे लेना है और कैसे दिया जाता है और ज्योमेट्री ऑफसेट कैसे लिया जाता है वो अच्छी तरह से आपको समझ में आया होगा। Fanuc control CNC turning machine के ऑफसेट लेना और देना कैसे होता है वेयर और ज्योमेट्री में वो देखा।